उत्तराखंड क्रांति। हेलो दोस्तों, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है आपका देवभूमि उत्तराखंड के खूबसूरत से शहर देहरादून से। साथियों, जैसे कि आज 9 नवंबर है और 9 नवंबर को समूचे उत्तराखंड में उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है और आज के विशेष Uttrakhand sthapna Divas पर हमारे देश के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी ने हमारे उत्तराखंड के देहरादून में पुलिस लाइन में सभी उत्तराखंड वासियों के साथ स्थापना दिवस मनाया। तो सभी मित्रों को उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आइए संक्षिप्त में जानते हैं किस प्रकार उत्तर प्रदेश से पृथक होकर उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ। भारत की स्वतंत्रता के बाद तत्कालीन संयुक्त प्रांत के हिमालयी जिलों ने क्षेत्रीय साहित्य में महत्वपूर्ण ध्यान आकर्षित करना शुरू कर दिया। उन्नीस सौ उनपचास में टिहरी गढ़वाल की रियासत हो गई। 1950 में भारत के संविधान को अपनाने के साथ संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया और यह भारत का एक राज्य बन गया। आज़ादी के दशकों बाद भी उत्तर प्रदेश सरकार हिमालयी क्षेत्र में लोगों के हितों को संबोधित करने की उम्मीद, बुनियादी ढांचे की कमी, सामान्य अविकसितता और बेहतर अवसरों की तलाश में मूल पहाड़ी भाषा के लोगों के प्रवास ने अंततः एक अलग पहाड़ी राज्य के निर्माण की लोकप्रिय मांग को जन्म दिया। राज्य का दर्जा प्राप्त करने के उद्देश्य से उत्तराखंड क्रांति दल के गठन के बाद विरोध ने गति पकड़ी और नब्बे के दशक ने पूरे क्षेत्र में व्यापक राज्य आंदोलन का रूप ले लिया। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे को आंदोलन ने हिंसक रूप ले लिया, जब उत्तर प्रदेश पुलिस ने मुजफ्फरनगर में प्रदर्शनकारियों की भीड़ पर गोलियाँ चलाई, जिसमें कई क्रांतिकारी शहीद हो गए। राज्य के कार्यकर्ताओं ने अगले कई वर्षों तक अपना आंदोलन जारी रखा और परिणामस्वरूप उत्तराखंड राज्य का गठन 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 द्वारा उत्तर प्रदेश के पूर्ववर्ती राज्य को विभाजित करते हुए उत्तरांचल के रूप में किया गया। 1 जनवरी 2007 को उत्तरांचल का नाम बदलकर उत्तराखंड कर दिया।
उस नाम को पुनः प्राप्त किया जिसके द्वारा इस क्षेत्र को राज्य के गठन से पहले जाना जाता था। तो आइए हम सभी मिलकर उत्तराखंड राज्य के लिए जो सपने बुने गए थे, उनको पूरा करने के लिए सभी एकजुट होकर उत्तराखंड को अपना सहयोग देंगे। धन्यवाद।